हेलो दोस्तों नमस्कार, ओमी टेक्निकल यूट्यूब चैनल के माध्यम से समस्त EPS 95 पेंशनर्स भाई बंधु आप सबका हमारे नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज EPS 95 पेंशनर्स की pension वृद्धि को लेके एनएससी की टीम एक कदम और आगे गई है, यानी कि एनएससी की टीम अभी तक माननीय वित्त मंत्रालय तक से ये जानकारी नहीं जुटा पा रही थी कि EPS 95 पेंशन्स की pension में वृद्धि कब तक होगी, उनके फंड का, उनके बजट का क्या प्रावधान है। लेकिन एनएससी की टीम भी पीछे हटने वालों में से नहीं, हार मानने वालों में से नहीं। एनएससी की टीम दुगने जोश और उत्साह के साथ में एक बार फिर खड़ी हुई है और एनएससी की टीम पहुंच गई वित्त मंत्रालय। बड़ी बात यह है कि माननीय वित्त मंत्री जी स्वयं EPS 95 पेंशनर्स और एनएससी की टीम के साथ में मुलाकात की। ये EPS 95 पेंशनर्स के बड़ी उपलब्धि है और EPS 95 पेंशनर्स इसका जो तो फ़ायदा डायरेक्ट होने वाला है EPS 95 पेंशनर्स को। अब कैसे, वो चीज़ मैं आपको बताता हूँ। सबसे बड़ी बात यह है कि EPS 95 पेंशनर्स को pension में वृद्धि को लेके काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन था कि उनका फंड से संबंधित क्या जानकारी है उनके पास में, माननीय वित्त मंत्रालय से EPS 95 पेंशन को फंड कब तक मिलेगा, इन सारी बातों पे हुई है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एनएससी की टीम माननीय वित्त मंत्री जी से स्वयं मुलाकात की। मुलाकात के दौरान उन्हें याद दिलाया गया कि आप एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि एक नहीं बल्कि दो दो बार EPS 95 पेंशन की pension में वृद्धि को लेकर वादा कर चुका है, लेकिन आपका वादा अभी तक पूरा नहीं हुआ। EPS 95 पेंशन को pension नहीं मिली अभी तक। फिर उन्होंने एक बार फिर से EPS 95 पेंशन को आश्वासन दिया। ये बात का भी जिक्र हुआ EPS 95 पेंशनर्स ने कि भाई फंड के बारे में क्या है। हालांकि एक जानकारी ये भी निकल के सामने आ रही है कि ग्यारह लाख करोड़ या कुछ भी ऐसा है अमाउंट, दस हज़ार करोड़ या ग्यारह लाख करोड़, वो भी मैं आपको किसी दूसरे वीडियो में बता दूंगा कि कितना है। एक्चुअली वो फिगर जो तो मुझे याद नहीं है अभी क्लियर तरीके से, लेकिन वो फंड के बारे में भी मालूम पड़ा। ईपीएफओ से EPS 95 पेंशन की pension में वृद्धि को लेकर वहाँ से भी आप तक जानकारी जो मैं पहुँचाता ही रहता हूँ कि EPS 95 पेंशन के लिए ईपीएफओ भी पूरी तरीके से राजी और माननीय Supreme Court ने EPS 95 पेंशन को pension देने के लिए तैयारी हो गए थे। तो यानी कि चारों तरफ से सब जिधर से आप देखें उधर से EPS 95 पेंशन के खुशखबरी ही खुशखबरी है। लेकिन इन्हीं खुशखबरियों के बीच में कब EPS 95 पेंशन को pension की वृद्धि होगी, pension की वृद्धि कब होगी, pension में वृद्धि और कब उनके खाते में EPS 95 पेंशन की pension की राशि पहुंचेगी, इस पे एक बड़ा प्रश्न चिन्ह अभी भी बचा हुआ है। क्योंकि EPS 95 पेंशनर्स को आश्वासन तो बहुत मिलते हैं, उन्हें वादे तो बहुत मिलते हैं, लेकिन उन्हें pension नहीं मिलती है। pension के लिए काफ़ी दिनों से इंतजार कर रहे हैं EPS 95 पेंशनर्स। आशा उम्मीद करते हैं कि अब इस बार जल्द ही EPS 95 पेंशन को pension की राशि मिल जाएगी, क्योंकि माननीय वित्त मंत्री जी स्वयं EPS 95 पेंशन की pension में वृद्धि को लेकर बड़ी बात कही है। बड़ी बात यही उन्हें आश्वस्त भी की है और दो बार जो अपना वादा की है उस वादे को निभाने की भी बात कही है। तो EPS 95 पेंशन के लिए एक बड़ी जो तो ये उपलब्धता है और एनएससी के टीम के लिए भी। और जल्द ही मिलते हैं, ये खबर लेके मैं जल्द मिलने की कोशिश करता हूँ कि EPS 95 पेंशन की pension में वृद्धि हो चुकी है। आशा उम्मीद करता हूँ कि दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो। अगर दी गई जानकारी आपको पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार और आशीर्वाद हमें ज़रूर दें। मिलते हैं दोस्तों किसी नए वीडियो में और नए अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।